पिछली चार माह में देश में दो करोड नौकरियां खतम हुई हैं आंकड़ा लगभग दो लाग से उपर है प्रदेश में बेरुज़ार युवाओं की संख्या 15 लाग के करीब पहुंच चुकी है ऐसे में सरकार को विशेश नीती पनाने की आवश्यक्ता है प्रदेश कॉं संख्रिस के प्रदधिकारी को संबोधित करते हुए कहा कि बाहरी प्रदेशों में नौकरी कर रहे लगभग देड़ लाग हिमाचली करोनस अगटकाल में बेरोज़गार हुआ है ऐसे में प्रदेश में ही रोज़गार देने के लिए सरकार को विशेश तोर पर प्रयास कर करने चाहिए दीपक शर्वा ने कहा कि भाजबस सरकार का ध्यान इन चलंत स्वस्याओं बारे नहीं है सरकार मात्र अपनी गदी बचाने में ही अपने समय गवा रही है जबकि विरोज़गारी महगाई से चनता बेहाल है विकास कारे ठप हो चुके हैं उन्होंने कहा कि कॉ इसको इन विश्यों पर अंदोलन छेड़ने की आवश्यक्ता है प्याल टेवी के लिए हमीरपुर से ब्यूरो रिपोर्ट